हेलो फ्रेंड मैं राकेश रोशन लर्न टेक टू टेक चैनल से आप जैसे कि आप जानते हैं मैं आपजेक्ट ओरियेंटेट प्रोग्रामिंग यूजिंग पाइथन के उपर पूरा सिरीज बना रहा हूँ और जो आज का टॉपिक है कि आप किस तरह से किसी भी आपजेक्ट क इसे properties को modify कर सकते हैं या फिर delete कर सकते हैं या फिरwnyकर्ड कर सकते हैं तो चलिए स्टार्ट करने से पहले जीस अब स술 में आप सर्क्वेश करता हूँ कि अगर अभी तक से जरूर क्लिक करें जिससे मेरे जतने भी नए वीडियोज हैं उनके नोटिफिकेशन आपको मिलता रहें साथ ही मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जो भी मैं यहाँ पर प्रोग्राम कर रहा हूँ जिसको की मैंने पिछले वीडियो में यूज किया था तो आप देख रहें एक ABC नाम का क्लास है उसके अंदर दो मैथट है एक इनिट है और एक डिस्पले है और इनिट मैथट के बारे में तो आप जानते ही है 6, object 1 के उसी तरह object 2 equal to ABC 10 लिया है तो उसी तरह इनिट मैथट कॉल होगा और इसके X base 10 चला जाएगा मतलब OBJ2 के X में 10 चला जाएगा और फिर दोनों को हम डिस्पले कर रहे हैं अब इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अगर किसी object के किसी properties को अगर आपको change करना है modify करना है तो कैसे करेंगे जैसे यहाँ पर आपने OBJ1 के X में आपने 6 बेजा है अब मैं चाहता हूँ इसको modify करना इसके जगा मुझे 20 चाहिए तो मैं यहाँ पर लिखूँगा OBJ1 dot उसके बाद X equal to 20 तो यहाँ पर जो आपने X का value 6 रखा था वो अब बन गया 20 वो अब modify हो गया 20 उसी तरह OBJ1 dot OBJ1 नहीं 2 dot X equal to मैं यहाँ पर कर देता हूँ 30 तो इसका मतलब OBJ2 में जो 10 था वो अब हो गया 30 मतलब OBJ2 का जो X में 10 था वो अब हो गया 30 ठीक है तो अब मैं यहाँ पर क्या करता हूँ एक print method ले लेता हूँ और उसमें लिख देता हूँ after modification जिससे की मुझे output में पता चल जाए after modification और फिर से हम यह display method को call कर लेते हैं तो जिससे की हम देखेंगे कि यह modify हुआ है या नहीं हुआ है तो चलिए हम इसे save करते हैं और उसके बाद हम इसे run करते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते X equal to 6 और 10 है कब modification से पहले जब कि जैसे ही आपने modification कर दिया तो X का value 20 और 30 हो गया तो इस तरह से आपने क्या कर दिया कि properties को change कर दिया तो इस तरह से आप किसी भी object के properties को change कर सकते हैं अब आप चाहें तो किसी property को delete भी कर सकते हैं ठीक है तो चुकि यहाँ पर हमारे पास एक ही variable है तो delete कर देंगे तो कुछ बचेगा नहीं तो हम यहाँ पर क्या करते हैं दो variable ले लेते हैं X,Y और यहाँ पर मैं लिख देता हूँ self.y equal to y ठीक है और यहाँ पर हम print के लिए भी क्या करते हैं एक और ले लेते हैं और यहाँ पर मैं कर देता हूँ y और यहाँ पर भी मैं कर देता हूँ y तो मैं यहाँ पर दो variable ले ल ठीक है तो X में आपका 6 चला गया 7 जो है Y में चला गया OBJ1 के और OBJ2 के X में चला गया 10 और Y में चला गया 11 अब यहाँ पर हम इसे चलिए display करके देखते हैं तो हमने save किया और हम इसे run करते हैं तो आप देख रहें X और Y का value दोनों object का display हो रहा है 6, 7, 10, 11 अब हम इसे delete करेंगे ठीक है मतलब हम किसी property को delete करना चाहते हैं तो चलिए अब हम यहाँ पर क्या करते हैं लिखते हैं del ठीक है OBJ1.x हम क्या करते हैं OBJ1 का जो X property है उसको हम delete कर देते हैं ठीक है अब मैं इसे save कर लिया अब मैं इसे run करता हूँ तो यहाँ पर error आ रहा है कि ABC object has no attribute X ABC में attribute जो X है वो ABC के अंदर नहीं है क्यों ऐसा आ रहा है क्योंकि आपने उसे delete कर दिया ठीक है क्यों ऐसा रहा है क्योंकि आपने उसे delete कर दिया और फिर आप उसे display में use कर रहे हैं ठीक है तो यहाँ पर अगर आप डिलीट कर रहे हैं तो फिर उसको आपको बाद में यूज नहीं करना है अगर उसी तरह अगर आप इसको यहाँ से हटाके उपर रख लेंगे तो फिर कोई अरर नहीं आएगा तो हमने सेव कर लिया और यहाँ पर हम रन कर रहे हैं तो यहाँ पर देखने हैं X का Y का वेलू 6 से बेना रहा है तो आप देखेंगे output आएगा कोई problem नहीं है यहाँ पर output आ रहा है पर उसके बाद अगर आप obj1 को use करते हैं आप लिखते हैं obj1.display और उसके बाद आप इसे अगर जो है save करने के बाद run करते हैं तो यह error देगा कि obj1 was not defined बुल रहा है obj1 तो defined ही नहीं जबकि आपने तो य delete कर दिया यूज करने के बाद तो इसी तरह क्या कर सकते हैं कि यह बहुत अच्छा feature है जैसे आप इस program को लिख रहे हैं अभी क्या है कि आपने obj1 और obj2 आपने create किया अब program run किया उसके बाद छोड़ दिया तो यह कही ना कही memory में space लेके रखेगा तो आप क्या कर सकते है दोनों object को delete कर सकते हैं काम होने के बाद तो इसलिए जो है python को आजकर लोग ज्यादा क्यों use कर रहे हैं इसलिए तो यूज कर रहे हैं तो कि कुछ ऐसे feature है python में जो की बहुत आसान है ठीक है वो feature को बहुत आसान तरीके से आप यूज कर सकते हैं तो आपने क्या क्या है प्रोग्राम खतम हो रहा है तो आप उसे डिलीट कर दो ठीक है जितने भी आपके temporary object है तो इससे क्या हो रहा है कि आपका memory जो है memory management आप बहुत आराम से कर पा रहें तो चलिए friend I hope कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा अच्छा लगा तो like करें share करें comment करें और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करका तो सब्सक्राइब कर ले आप बगल में जो बहुत अच्छा जरू क्लिक करें जिसे मेरे जत्ते भी नहीं वीडियो है तो इनके notification आपको मिलता रहा है thank you and good bye